हेलो जी नमस्कार, welcome to EduFiber education. मैं अजय सर आज आपके लिए JSSC CGL या सीएचएसएल 2023 के लिए आपका जो है कंप्यूटर में प्रैक्टिस सेट 34 लेकर के आ गया हूं। क्या? प्रैक्टिस सेट 34, जिसमें होता है टॉप 20 प्रीवियस ईयर सिलेक्टेड VVI क्वेश्चनों का संग्रह। तो चलिए आज देखते हैं फटाफट अंदाज में क्या सेट 34 में क्या पिटारा खुलता है और क्या वीवीआई क्वेश्चन होता है। तो चलिए मेरे साथ आप भी करते आए हर एक क्वेश्चन को, यानी एक से लेकर टॉप 20 क्वेश्चन को, और फिर अंत में कमेंट करके बताना कि आपका टॉप 20 में से स्कोर क्या रहा है। ठीक है, चलिए सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं। लीजिए, सबसे पहले क्वेश्चन आपके सामने है कि dash display a list of utility configure the computer system and install software and hardware की उपयोगिता की एक सूची प्रदर्शित करता है जो कंप्यूटर सिस्टम को कॉन्फ़िगर करता है और सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर को स्थापित करता है। भाई कौन कौन? Task bar, help and support, run या कंट्रोल पैनल। क्या हो जाएगा राइट आंसर? कौन हो जाएगा राइट आंसर? राइट आंसर होगा option number D will be the right answer, control panel. क्या? Sorry, control panel display a list of utility configure the computer system and install software and hardware. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, which among the following statements is incorrect for input device। निम्नलिखित में से कौन सा कथन इनपुट डिवाइस के लिए गलत है? भाई कौन सा गलत है? कि बता रहा है ऑप्शन नंबर ए क्या बता रहा है, input device help computer in receiving data, input device are also called as peripheral device, optical marks reader is an input device, input device accepts user data. भाई क्या बता रहा है कि option number A input devices help computers in receiving data, जी बिल्कुल सही। Input device are also called as a peripheral device, भाई नहीं मुझे तो नहीं लग रहा। Optical marks reader is an, यानी ओ एम आर, क्या देखो ओ एम आर है ना, O M R is an input device, भाई बिल्कुल सही। Input device accepts user data, भाई बिल्कुल सही। तो यहां आपको क्या बता रहा है कि इनकरेक्ट को बताना है, क्या इनकरेक्ट? तो यहां जो इनकरेक्ट नजर आया वो है क्या, वो है input device are also called as a peripheral device. ये option number B will be the right answer, क्योंकि यहाँ पर आपको इनकरेक्ट चुनना है। ठीक है, क्या चुनना है? इनकरेक्ट चुनना है। तो इनकरेक्ट क्या हो जाएगा? Input device also known also called as a peripheral device. ठीक है, option number B will be the right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप, आपके सामने है कि dash is also known as a electronic disc. इसमें से भाई कौन इलेक्ट्रॉनिक डिस्क है? USB sticks, USB hard drives, solid state drive या फिर नेटवर्क स्टोरेज डिवाइस। जल्दी से कमेंट करके बताओ क्या होगा आंसर। बहुत ही इजी प्रश्न है ये आपके लिए, जल्दी से बताओ क्या है। Is also known as electronic device भाई कौन? USB sticks, USB hard hard drives, solid state drive या फिर नेटवर्क स्टोरेज डिवाइस। तो आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है सी, सॉलिड स्टेट ड्राइव। क्या? सॉलिड स्टेट जो ड्राइव है SSD is also known as the electronic disk. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following is correct option in MS Excel 365 if क्या if a value in a cell of column A and row 10 is to be referred in a function और फॉर्मूला। बता रहा है कि MS Excel 365 में बोल रहा है कि अगर वैल्यू किसका, सेल का है ना, कॉलम क्या है ए एंड रो कितना है 10, is to be referred in a function और फॉर्मूला में इसको बैठाएँगे तो कैसे होगा, क्या होगा? ए और पंक्ति 10 के सेल में के मान को किस फंक्शन या सूत्र में संदर्भित किया जा सकता है या किया जाना है, किया जाता है? S to ten, A dot ten, A ten या टेन ए। बताइए जल्दी से क्या होगा आंसर। आंसर होगा आपका ए एस टू टेन। क्या A S to ten होगा, जिसमें क्या बता रहा है कि ए और पंक्ति 10 को सेल के मान को इस फॉर्मूला में सेट किया जाता है। Option number A will be the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि विच अमोंग द फॉलोइंग, चलिए क्या है, which among the following keyboard shortcut is use to bookmark the current web page on the web browser. Web browser पर वर्तमान वेब पेज को बुकमार्क करने के लिए निम्नलिखित में से किसकी शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? कौन सा शॉर्टकट की? Control plus B, control plus N, control plus D या कंट्रोल प्लस वन। बुकमार्क के लिए भाई हमको जो बुक सिलेक्ट करना रहता है बुकमार्क के लिए कौन सा शॉर्टकट की को हम लोग प्रेस करते हैं, तो जल्दी से बताइए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Option number C will be the right answer. Control plus D को हम लोग क्या करते हैं, शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, कंट्रोल प्लस डी को प्रेस करते हैं। ठीक है, चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि each cell in the worksheet of MS Excel 365 identify by a cell. MS Excel 365 की वर्कशीट में प्रत्येक सेल को एक सेल द्वारा पहचाना जाता है। भाई किसके द्वारा? साइज के, रेफरेंस या फिर कलर या फिर राउंडिंग। तो आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो रेफरेंस सेल के द्वारा पहचाना जाता है। किसके द्वारा? Reference cell. Option number B will the right answer. क्या? रेफरेंस से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which among the following generation of computer use the technology of transistor for the first time. ठीक है, निम्नलिखित में से किस पीढ़ी के द्वारा कंप्यूटर ने पहली बार ट्रांजिस्टर तकनीक का उपयोग किया था? वो किस पीढ़ी का जनरेशन था? किस जनरेशन का? थर्ड, फर्स्ट, सेकंड या फोर्थ? बात किसकी हो रही है? टेक्नोलॉजी ऑफ ट्रांजिस्टर की। ठीक है, तो वो किस जनरेशन का था? है फर्स्ट टाइम किस जनरेशन में उपयोग किया गया था, जल्दी से बताइए। तो वो हो जाएगा आपका second generation. Option number C will the right answer, second generation. Okay, किसका? टेक्नोलॉजी ऑफ ट्रांजिस्टर का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि dash is a high speed device used in CPU that is utilized to store data temporarily during processing. भाई किस सीपीयू में उपयोग की जाने वाली एक हाई स्पीड डिवाइस है? कौन कौन भाई जो है कि सीपीयू में उपयोग की जाने वाली एक हाई स्पीड डिवाइस है जिसका उपयोग प्रोसेसिंग के दौरान अस्थायी रूप से डेटा स्टोर करने के लिए किया जाता है। हम्म, जल्दी से बताइए। ऑप्शन नंबर ए है क्या? एरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट यानी ALU, कंट्रोल यूनिट, रजिस्टर्स या फिर एक्सिलरी मेमोरी। क्या हो जाएगा आपका जो राइट आंसर होगा वो option number C will the right answer, register. क्या हो जाएगा? Register. Register <clears throat> is a high speed device used in CPU that it is utilized to store data temporarily during processing. Okay, चलिए option number, option number C will the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि each cell in the worksheet of MS Excel, अच्छा ये हो गया ना शायद, हम्म, ये भी हो गया, ये भी हो गया।
that appears, हाँ चलो ये होगा, सॉरी। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या हो बता रहा है कि the first screen that appears after completing of a booting process of a Windows system is called. यानी विंडोज सिस्टम की बूटिंग प्रक्रिया, भाई बूटिंग क्या होता है, बूटिंग क्या होता है, जब कंप्यूटर स्टार्ट होता है ना, जो प्रोसेसिंग होता है उसको बूटिंग बोलते हैं। तो वो बता रहा है कि विंडोज सिस्टम की बूटिंग प्रक्रिया के दौरान पूरा होने के बाद दिखाई देने वाली पहली स्क्रीन क्या कहलाती है। लो जी, सबसे इजी प्रश्न आपके सामने, जल्दी से बता दो क्या होगा। डेस्कटॉप होगा, डायलॉग बॉक्स होगा, होम पेज होगा, स्टेटस बार होगा। तो क्या विंडोज सिस्टम की बूटिंग प्रक्रिया पूरी होने के बाद जो दिखाई मिलता है क्या है वो, क्या दिखाई, वो डेस्कटॉप है। क्या, desktop. Option number A will be the right answer, desktop. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash are list of commands that appear on the screen. कौन सा कमांड की सूचियाँ है जो स्क्रीन पर दिखाई देती है? जीयूआई, आइकन्स, मेन्यूज, विंडोज या नॉन ऑफ दीज। तो बता दो कौन सा, कौन सा कमांड है, तो होगा आपका option number C will be the right answer, menu. क्या हो जाएगा, menu. Menu are list of the commands that appear on the screen. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत इजी प्रश्न है, ये सब का डिटेल क्या बताऊँ, बहुत इजी ये प्रश्न है ये आपके लिए, और आप लोग कहीं ना कहीं ये सब सारा प्रीवियस ईयर सिलेक्टेड VVI question है, आप इसे देखते चले आओ, फिर आपका फिर सोचना नहीं होगा कंप्यूटर में। ठीक है, इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि a menu contains a list of, लीजिए जी उसका थोड़ा सा घुमा करके क्वेश्चन पूछ दिया गया है, बाकी आंसर तो आपको पता ही है। A menu contains a list of क्या, कमांड, भाई साहब कमांड। ठीक है, एक मेनू में कमांड की एक सूची होती है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज में लॉग ऑन करने के बाद दिखने वाले प्रमुख स्क्रीन एरिया को, लो जी वही क्या, डेस्कटॉप, क्या कहते हैं, डेस्कटॉप। बहुत इजी क्वेश्चन देखो, सारा आपका इधर से उधर किया हुआ है। क्वेश्चन को अगर आप बढ़िया से पढ़ोगे तो आपके लिए उत्तर देना बहुत इजी हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन को आपको बढ़िया से पढ़ना होगा। क्वेश्चन को इधर से उधर घुमा कर दिया जाता है, तोड़ मरोड़ दिया जाता है, आंसर में सिर्फ ये चेंज कर दिया जाता है, जो सही है वो डाल दिया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, while dash data transfer from the customers machines to the server. बता रहा है जब डेटा ग्राहक की मशीन से सर्वर में स्थानांतरित होता है, क्या फॉरवर्डिंग, अपलोडिंग, डाउनलोडिंग, अपलोडिंग या ब्राउजिंग, क्या होगा? वाइल, फाइल अपलोडिंग, क्या While uploading data transfer from the customer's machine to the server, जब अपलोडिंग डेटा ग्राहक की मशीन से सर्वर में स्थानांतरित होता है। कौन सा डेटा? अपलोडिंग डेटा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि while of the following is not an example of email service provider. क्या कौन इसमें से आईएसपी का, क्या ईमेल सर्विस प्रोवाइडर जो आईएसपी है उसका एग्जाम्पल नहीं है? देखो यहाँ आउटलुक, जीमेल, यांडेक्स, यहाँ तीन दिया हुआ है और तीन में से बोला गया है कि भाई साहब ओनली एक जो है वो क्या नहीं है, क्या नहीं है email service provider, Outlook, Gmail. दूसरा में बोला ऑल आर ईमेल प्रोवाइडर, ये बता रहा है कि भाई सभी ये तीनों जो है वो ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है, आईएसपी है। सी बता रहा है कि वन एंड थ्री है और डी बता रहा है कि ओनली थ्री है। तो देखो मैं आपको बता रहा हूं कि जो आउटलुक है वो भी आईएसपी है, जीमेल जो है वो भी आईएसपी है, यांडेक्स जो है वो भी आईएसपी है। भाई साहब जब तीनों का तीनों आईएसपी है, क्या जब तीनों का तीनों ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है तो ऑप्शन खोजो यहाँ क्या बता रहा है। हाँ, option number B will be the right answer. क्या बता रहा है कि all are email service provider, email providers, है ना। चलो क्या होगा, ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है ये तीनों का तीनों, है ना। चलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, B will be the right answer. Next question देखिए, which among the following keyboard shortcuts in used to insert a hyperlink for the selected text in Microsoft Word. अब देखो यहां पर हाइपरलिंक है, क्या है हाइपरलिंक? देखो जब आप क्या करते हो कि कहीं भी किसी भी कंप्यूटर वगैरह या फिर किसी भी चैनल पे, यूट्यूब चैनल पर जब आप देखते हो बहुत सारा लिंक रहता है दिया हुआ, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट ये वो, बहुत सारा लिंक रहता है, लेकिन सभी एक कलर का लिंक रहता है। उसमें से, उसमें से जो अलग कलर का दिखेगा आपको एक्टिव वाला, जिसमें आपको हो सके कि वो रेड में शो करे, हो सके परसेंटेज जो ब्लू होता है स्काई ब्लू उस पर मतलब शो करे, तो वो जो शो होता है कि भाई इस पर क्लिक करने से ही ये सारा चीज हमको बता देगा क्या है क्या नहीं है, ठीक है। क्या जो आपका लिंक आता है देखिएगा कभी-कभी कि इस लिंक पर क्लिक करें सारा चीज मिल जाएगा, सारा डेटा मिल जाएगा, तो जो ब्लू या फिर रेड कलर का जो भी लिंक आता है ना उसको कहते हैं हाइपर लिंक, ठीक है।
hyperlink. तो बोल रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में चयनित टेक्स्ट के लिए हाइपरलिंक डालने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? यानी हाइपरलिंक डालने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? Control plus M, control plus Z, control plus H, control plus K. Sorry, C T R L होगा ना, हाँ, कंट्रोल प्लस के। बताइए तो देखो क्या है, हाइपरलिंक, हाइपर लिंक। अब देखो हाइपरलिंक का ही जो लास्ट में आ रहा है के, क, हाइपरलिंक क, क, क से याद रखो के, ठीक है, यानी option number D will be the right answer. जब हम लोग C T R L plus K को प्रेस करते हैं, यानी शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, किसके लिए भाई? तो हाइपरलिंक डालने के लिए, है ना। क्या, किसके लिए? हाइपरलिंक के लिए, है ना, हाइपरलिंक के लिए, ठीक है। कंट्रोल प्लस के प्रेस, प्रेस करेंगे, ठीक है। चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि video graphics array connectors are those which connect the monitor to computers video card and has holes. कितने होल्स होते हैं भाई साहब? Video graphics array connector connector के वे होते हैं जो मॉनिटर को कंप्यूटर के वीडियो कार्ड से जोड़ते हैं। इसमें कितने छिद्र होते हैं? कितने छिद्र होते हैं? मे बी ये क्वेश्चन मैंने शायद 27, 28 या 29 सेट में बताया हुआ है, ये रिपीट हो गया ये क्वेश्चन, ठीक है। चलो ये आपके लिए अच्छा है कि चलो एक बार फिर से मौका मिल गया इस क्वेश्चन को देखने का। तो बताओ जल्दी से फटाफट आंख बंद करके बता दो फट से, क्या मैं बता रहा हूं कि video graphics array connectors are those which connect the monitors to a computer's video card and has holes. How many holes? 15 holes, याद रखो 15 holes. Option number B the right answer, 15 holes होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इधर भाई साहब इधर आ जाओ, इधर ही खोल रहा है, चलो कोई नहीं। हाँ देखो, consider the following statements regarding the line spacing. देखो बढ़िया से, consider the following statements regarding the किसके, लाइन स्पेसिंग को लेकर के, of a paragraph in MS Word 2010। बता रहा है कि एमएस वर्ड 2010 में पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग के संबंध में निम्नलिखित में से जो कथन है उस पर विचार कीजिए। बाई पी।
पी, पी किसी का नाम रख दो, पी बोल रहा है, यहाँ है पी, यहाँ है क्यू। पी बोल रहा है कि line spacing determines the amount of vertical space between lines of the text in paragraph. क्या बता रहा है कि भाई साहब जो लाइन स्पेसिंग होता है पैराग्राफ में, ठीक है, वो बता रहा है कि वर्टिकली एक जगह सब जगह सेम होता है, ठीक है, ऐसे वर्टिकली, है ना। ये कौन कह रहा है? तो ये कह रहा है भाई साहब पी। अब क्यू क्या कह रहा है कि line spacing determines the amount of diagonal space between lines of the text. अब देखो ये क्यू बता रहा है भाई साहब कि जो लाइन स्पेसिंग होता है वो इस प्रकार से डायगोनल होता है, ठीक है, ये डिटरमाइन करता है, ठीक है। तो बताओ कौन सही कह रहा है? यहां पूछ रहा है कि which of the following statement are correct. इसमें बता रहा है कि कौन जो है सही कह रहा है, पी सही कह रहा है या क्यू सही कह रहा है। बताइए कि line spacing determines the amount of vertical space between lines, क्या वर्टिकल है ना, वर्टिकल के बारे में बात कर रहा है, वर्टिकल स्पेस के बारे में, और यहाँ डायगोनल स्पेस के बारे में है। दूसरा कह रहा है कि line spacing determine the amount of diagonal space between lines to the text in a paragraph. क्या होगा राइट आंसर? बता रहा है कि both P and Q right कह रहा है, भाई ये भी राइट कह रहा है, ये भी राइट कह रहा है, ये बता रहा है। ओनली क्यू सही बोल रहा है, नाइदर पी और नॉर क्यू, बोल रहा है कि ना ही पी सही कह रहा है ना क्यू सही कह रहा है। और डी है ओनली पी सही कह रहा है। तो बताइए जल्दी से कमेंट करके कि आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से बताइए कमेंट करके कि आपका आंसर क्या होगा, कौन सही कह रहा है, पी सही कह रहा है या फिर क्यू सही कह रहा है। तो भाई साहब यहाँ जो line spacing determines the amount of vertical space between the lines of text in paragraph, paragraph में जो लाइन बिटवीन होता है वो वर्टिकल स्पेस के अनुसार होता है, ठीक है, यानी ऐसे जितना यहाँ इतना यहाँ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर पी बता रहा है कि पी बोल रहा है कि ये बिल्कुल सही बता रहा है। तो देखो यहाँ कौन सही बता रहा है कि पी सही बता रहा है, यानी ओनली पी जो है वो सही बोल रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी, देखो यहाँ option number D will be the right answer, यहाँ डी जो होगा वो राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि which among the following statement is incorrect. भाई बोल रहा, बोल रहा है कि वहां कौन इनकरेक्ट है, कौन सा कथन गलत है, है? कौन सा कथन गलत है। Magnetic tape consist of a horizontal row called channels और ट्रैक।
ये बिल्कुल सही। There is no addressing in the magnetic tape, भाई बिल्कुल सही इसमें भी। A magnetic tape consist of a vertical columns called frames, बिल्कुल सही। Magnetic tape drivers are not suitable for storage of data that need to be accessed randomly, जी बिल्कुल, ये कैसे हो सकता है? तो ये बता रहा है कि नहीं भाई ये नहीं हो सकता है कि मैग्नेटिक टेप ड्राइवर्स जो होता है are not suitable for storage, इसके लिए मैग्नेटिक जो टेप ड्राइवर होता है इसके लिए सूटेबल नहीं है। Data that need to be accessed randomly, तुरंत करने के लिए, है ना। तो ये option number D will be the right answer, ये इनकरेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी। इनमें से कौन कौन इनकरेक्ट है? तो ऑप्शन नंबर डी इनकरेक्ट है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि dash hold address of the active memory location, सक्रिय मेमोरी लोकेशन का पता कौन रखता है भाई साहब? Stack pointer, memory address register, instruction register या प्रोग्राम काउंटर, कौन रखता है भाई सक्रिय मेमोरी के लोकेशन का पता कौन रखता है? जल्दी से बता दो कमेंट करके फटाफट, क्या होगा? कौन dash holds address of the active memory location है, तो वो हो जाएगा memory address register. Memory address register holds address of the active memory location. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the default default screen on the monitor when no other applications is running is called. Monitor screen पर जब कोई अन्य एप्लीकेशन नहीं चल रही हो तो उसे क्या कहा जाता है? लॉगिन स्क्रीन, इंटरफेस, डेस्कटॉप या स्क्रीन सेवर। क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है डेस्कटॉप। क्या बोला जाता है? डेस्कटॉप बोला जाता है। क्लियर, समझ में आ गया? ये सारा टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जो है वो आपका प्रीवियस ईयर सिलेक्टेड वीवीआई क्वेश्चनों का संग्रह है। तो आप क्या करो, सारे ट्वेंटी को मेरे साथ आपने कर लिया। अब आपका एक काम बचा है कि आपको कमेंट करके बताना है कि आपका टॉप ट्वेंटी में से स्कोर क्या रहा है। अगर मेरा वीडियो जरा भी हेल्पफुल या जरा भी अच्छा लगता होगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगता होगा तो लाइक कर दें। आपके लाइक से, आपके कमेंट से मैं मुझे मोटिवेट होता हूं, मुझे अच्छा लगता है काम करना और भी अच्छा अच्छा कंटेंट लाने का मैं प्रयास करता रहता हूं। चलिए, अगर जरा सा भी अच्छा लगे तो लाइक कर दें, कमेंट तो करते ही हो लेकिन फिर भी कहूंगा कि कमेंट कर दें और दोस्तों को भी शेयर कर दो ताकि उनका भी कल्याण हो जाए। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और ऐसे भी बिना बोले आप सब्सक्राइब कर ही देते हो, लेकिन फिर भी कहूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सारे वीडियो एक एक करके देख लीजिए, फिर आपका कंप्यूटर बल्ले बल्ले। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में आपके साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।